सेंट फेलिक्स बना आगरा का लोगोटिक एजुकेशनल नर्सरी स्कूल आगरा में सेंट फेलिक्स का अपना नाम है मिशनरी स्कूल में आगरा के लोग चाते हैं उनका केट्स सेंट फेलिक्स में बढ़े सेंट फेलिक्स आगरा का पहला नर्सरी स्कूल है जिसमें Kids Farm बच्चों के लिए बनाए गया है जिसमें Father Dominic George ने बताया कि बच्चों को वेजिटेवल का ग्यान होना चाहिए कौन सी सब्जी में कितना विटामिन होता है सबका ग्यान बच्चों को होना चाहिए प्रिंसिपल Father George ने बताया कि अभिभावकों से अपील की कि अभिभावकों को बच्चों को प्रेडित करते रहना चाहिए और Father George ने आगे क्या बताया आई ये सुनते हैं अभिभावकों को जो मेरे लिए बहुत अजीज हैं उसे ही कहना चाहूं जो मैं हमेशा अभिभावकों को कहता हूं जब पहले दुपर मिलते हैं मुझसे कि आज से ये बच्चा मेरा है और आपके घर रहेगा इसलिए मैं इस बात को दुबारा अपने अभिभावकों को पहुंचाना चाहता हूं कि बस वो जो संबंध है ये बच्पन का ये समय जो तीन चार वर्ष रहेगा ये बहुत जल्दी निकल जागा देखते देखते इसको कितना हम यादगार बना दे कितना हम आपस में उसे घनिष्ट होकर जुड़ जाए कि वो आने वले समय तक वो बंधन इतना स्ट्रॉंग हो जाए कि वो किसी भी परशानी से तकलीफों से तूटे न और अभिभावक हमेशा अपने बच्चों को स्कूल से एकदम जोड कर रखें स्कूल के सभी कारिक्रमों से जो भी हो रहा है और जब वो इतना जब जूड़े रहेंगे अपने आप बच्चे उन्हें मालमें कि सेफ ठांस में हैं या तो वो घर पर है या तो विद्याल है और हमेशा इतना आपने मैसूस करते हैं सेक्यूरिटी होता है और हम फिर ग्रो करता है मालमें सब्लों हमें समझेंगे यह है